नमस्कार बहुत स्वागत है आपका आप देख रहे हैं ग्रेंड धमसरमार आमवस्या की तिथी के दिन तूलसी के पत्र और बिल्व पत्र बिल्कुल भी नहीं तोड़नी चाहिए यह तो आपको पता ही है और इस दिन पूरे घर की कम से कम मकरी के जारे तो इस दिन अच्छे भी कुए में एक चमच गाय का कच्चा दूर यानि गर्म क्या दूर नहीं डालना है बलकि कच्चा दूर डालने से जीवन में आ रही तमाम परिसानियों से आपको मुक्ति मिलता है और भागे भी साथ देने लगता है वैसे तो अवस्या की तिथी को सनी, राहू, केतू, सम सन्न होते हैं तो आप भी जरूर कीजेगा हम बात करेंगे वो कौन सा मंत्र है जो आपको रात में सोने के पहले बोलना है दोस्तों कृष्ण पक्ष की अंतिम तिथी होती है अमवस्या तिथी और इस दिन आकास में चंद्रमा ना दिखने के साथ ही सारा आकास अंदेरे से धखा रहता है और जोतिस और तान्त्रिक सास्त्र में खास महत्तु मिला है इस अमवस्या तिथीको तो अमवस्या की तिथीको धन प्रापती के लिए मालक्शमी भगवान विश्णू जी की आरादन जरूर करनी चाहिए और इस दिन आप चुकि सुक्रवार के दिन अवस्या है तो आप रात में नौ बजे से लेकर साढ़े दस बजे के बीच एक घी का दिया मालक्षमी के पास या फिर सिपजी के मंदिल में जाकर जरूर जलाए ऐसा करने से जीवन की तमाम परिसानिया दूर हो जाती है चुकि इस बार की अवस्या खास है वैसे भादर प्रदमास भगवान स्री कृष्ण को समर्पित है तो पितर देव का आसिरबाद आप पर बना रहे है भगवान स्री कृष्ण का आसिरबाद बना रहे है तब क्या करेंगे इस अवस्या के दिन पितर लोगों को प्रसंद करें ओम सर्व पित्री देवता भ्यो नमहा इस मंदर का जब कीजिएगा आपको ध्यन की कमी कभी नहीं होगी ऐसा हमारा सास्त्र कहता है तो यूँ ही पित्री देवताओं का आसिरबाद आप पर बनी रहे आपका बंस्विर्धी होता रहे भाग्योदय होता रहे इसी सुबकामना के साथ हम आपसे बिदा लेते हैं हरहर महादेव फिर मिलेंगे किसी नए टॉपिक के साथ